हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों हम आपको टाइप सिक्स सेवन तक आपको बता चुके थे, टाइप सात की बात आज हम करेंगे और हम आज पढ़ेंगे गुणनखंडों का योगफल के बारे में। कल हमने गुणनखंड की बात आपसे की थी। टाइप वाइज इसलिए कर रहा हूं कि आपको थोड़ा सा पढ़ने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए गुणनखंडों का योगफल की आज हम चर्चा आपसे करेंगे, समझिएगा मेरी बात को। पहले बेसिक बात हम करते हैं, फिर इसके बाद आप डायरेक्ट कैसे करोगे सभी चीजों को हम साथ में लेकर चलते हैं। देखिए पहली बात ध्यान समझिएगा मेरी बात को कि यदि मान लो तीन घात है एबीसी, सॉरी तीन संख्या है एबीसी, और अगर मैं कह दूं इसकी घात पी है, इसकी घात क्यू है और इसकी घात आर है, तो जो गुणनखंड का योगफल होगा, ध्यान समझिएगा बच्चे, यहां जीरो के पावर से लेकर चलेंगे, कहां से, ए का पावर जीरो प्लस ए का पावर वन प्लस ए का पावर टू, ऐसे करते करते ए का पावर पी तक गुणा। बी का पावर क्यू है तो बी का पावर जीरो प्लस बी का वन, बी का टू, ऐसे करते करते बी का कहां तक, क्यू तक चलेंगे। अभी समझ में आएगा, अभी बड़ा कठिन लग रहा होगा आपको, टेंशन मत लीजिए। अगर सी का पावर जीरो, सी का चलेंगे तो सी प्लस ऐसे करते करते हम सी का पावर आर तक चलेंगे। अब बात यहां पर भी दो गुणनखंडों की तरह हो गई, एक तो सम वाली बात हो गई, एक विषम वाली, उसकी भी मैं चर्चा करूंगा, परेशान होने की जरूरत नहीं। तो देखिए इससे सवाल क्या बनता है पहले समझ लीजिए, इसको आप लिख लीजिए, एक जगह नोट डाउन कर लीजिए इसको, ये मुख्य बात है। अभी इसको मैं तोड़ के आपको समझाता हूं। कई लोग देखो क्या करते हैं, इसी बात को हूबहू यही यही बात a power p plus one, a power p plus one minus one upon a minus one लिखते हैं गुणा, ये भी योगफल है, देखना भी यही चीज ए है इसी का। देखना जब हम b की पावर करेंगे तो b का पावर q है, q plus one minus one upon b minus one हो जाएगा।
सही बात है। अगर मैं क्यू सी की बात करूं तो सी का power r plus one minus one upon c minus one. तो ए भी योगफल का फॉर्मेट है और ए भी योगफल का फॉर्मेट है, तो आप लिख लो, दोनों बातें आप लिख लो, क्योंकि चाहे जिससे प्रश्न करोगे दोनों बातें सही हो जाएंगी। अब क्या इन दोनों को मेरे बताने का क्या उद्देश्य है कि मैं ए भी आपको बता रहा हूं, ए भी आपको बता रहा हूं, ये थोड़ी देर बाद आपको पता चलेगा, देखिएगा। <clears throat> जैसे मैंने कहा बच्चे, मान लो क्वेश्चन मैंने ले लिया, अभी क्वेश्चन अच्छे ले लेता हूं जो आया हुआ है, पहले समझते हैं। आठ के गुणनखंडों का योगफल होगा, ठीक है। आप देखिए बच्चे, आप क्या करते हो, आठ किससे किससे कटता है, एक से कटता है, दो से कटता है, चार से कटता है, और स्वयं किससे कटता है, आठ से कटता है। यही तो बात हुई, बात समझना। अब इस गुणनखंडों का योगफल आपसे पूछ दिए, यानी इन चारों को जोड़कर हमसे पूछा गया, यानी एक दो तीन, तीन चार सात, सात आठ पंद्रह, यानी इसका आंसर तो होना चाहिए पंद्रह, हो गया भाई। अब मान लो कल के आपसे पूछ दे साठ के गुणनखंडों का योगफल, पूछ दे आपसे पचहत्तर का, पूछ दे आपसे एक हजार अस्सी का, पूछ दे आपसे नौ सौ का, पूछ दे एक, एक लाख का, तो क्या करोगे, ऐसे पूरे का गुणनखंड करके जोड़ोगे, कठिनाई बढ़ गई। अब देखो फॉर्मेट बनता कहां से बच्चा, समझना। अभी मैंने बताया सेम फॉर्मेट है ए बी सी डी, तो बनाओ। देखो ये ए भी दो है, ए भी दो का स्क्वायर है, ए भी दो का क्यूब है, इसको बच्चा लिखते हैं दो का पावर जीरो। देखो दो का पावर जीरो प्लस दो का पावर वन प्लस दो का पावर दो प्लस दो का पावर तीन। अभी याद आया, मैंने अभी लिखा ना कि अगर ए के फॉर्मेट है तो ए का पावर जीरो प्लस ए का पावर वन प्लस ए का power two plus dot dot A का पावर, अगर पी लिखा था तो, तो पी तक अंतिम पावर तक चलेंगे। तो देखो यहां अंतिम पावर तीन तक है, समझ में आया। तो ए हो गया एक प्लस दो प्लस चार प्लस आठ, तो आठ चार बारह, बारह दो चौदह और एक पंद्रह। तीसरी बात करेंगे आपसे, समझ गए होंगे कहां से आता है। अभी तक आपने देखा होगा कि ऐसे फॉर्मेट होते हैं, कहां से आता है मैं बता दिया भाई। कोई भी संख्या हो उसका पावर जीरो क्या होगा, एक होगा। आप देखिए ये तो रहा बेसिक कॉन्सेप्ट।
ये इससे निकला हुआ कॉन्सेप्ट जो आप ट्रिक समझो चाहे जो समझो कर सकते हो। <clears throat> बात अभी मैंने बताया ए का पावर पी प्लस वन, तो ए का पावर यानी दो का पावर कितनी घात बच्चे, तो दो की यहां घात कर लो, दो गुणा दो गुणा दो, तो दो की घात कितनी हो गई तीन। तो मैंने क्या बताया, पावर में एक जोड़ दो बच्चे, माइनस वन अपान जो संख्या है ए माइनस वन लिख दो। आप देखो दो का पावर चार माइनस वन अपान एक, तो दो का पावर चार कितना होता है सोलह, और सोलह में से एक गए। तो आप देखो कौन सा विधि आपको अच्छा लगा, चाहे यह विधि अच्छी लगी हो, और ये तो किसी को नहीं अच्छी लगेगी भाई, ये जब अभी लंबा आएगा तो दिक्कत आ जाएगी, या तो ये विधि अच्छी लगी हो। ठीक है, अब सवाल पे लेते हैं। देखो समझ में आ गया होगा तो ठीक है, नहीं आया होगा तब भी कोई बात नहीं, फिर से एक सवाल लेते हैं हम लोग। देखो क्वेश्चन नंबर दो, साठ के सभी गुणनखंडों का योगफल क्या होगा। आप देखिए बेसिक जिसको करना है पहले बुद्धि बताता हूं, कुछ देर सीखेंगे पहले बातें क्या क्या है, फिर इसके बाद हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है ना। चलिए तो साठ का पहले हम गुणनखंड करते हैं बच्चे। देखो किससे किससे कटेगा, एक से बहुत कठिन हो जाएगा बच्चा अगर इस तीस से कर दोगे। देखो दो तीन चार पांच छह छह दस बारह पंद्रह बीस तीस और साठ। तो बताओ आप इतनी संख्याओं को आप जोड़ोगे, कठिनाई बढ़ गई। यही तो बात मैं कह रहा था, कठिनाई क्या हो गई, बढ़ गई। तो इस मेथड को हम फॉलो नहीं करेंगे और इसको फॉलो भी नहीं करना है। बस मैं इसको समझाने के लिए आपको बताया कि आप जानते रहो कि कैसे करते हैं, ठीक है। अब चलिए।
देखिए साठ का आप गुणनखंड करिए तो ऐसे तो जानते ही होगे, जो नहीं जानता होगा एक बार फिर से बता देता हूं। दो तीस, दो पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पांच एक का पांच। तो आप बच्चा देखोगे साठ का गुणनखंड कितना आ गया, दो की घात दो, दो दूना चार, चार तीन बारह, एक घात गुणे पांच की एक घात। अब करना क्या है, बात को समझिएगा, करना कुछ नहीं है, केवल आप क्या करो, दो की घात जीरो से शुरुआत करो, दो की घात एक लिखो, प्लस दो की घात दो लिख लो, एक काम खत्म हो गया। तीन पे आओ तो तीन की घात जीरो प्लस तीन की घात एक लिख लो, क्लियर हो गया। पांच पे आओ तो पांच की घात जीरो प्लस पांच का पावर एक लिख लो, क्लियर है। अब देखिए यह बच्चे हो गया एक प्लस दो प्लस ए हो गया चार, कितना हो गया चार। तो यहां से देखोगे तो चार दो छह और एक सात हो गया गुणे, यहां से देखोगे तो तीन का पावर जीरो एक और यह तीन, तो तीन एक चार हो गया गुणा, यहां पर देखोगे तो पांच का पावर जीरो एक प्लस पांच, पांच एक छह हो गया, ठीक है। तो सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस छक्का बीस छक्का एक सौ बीस और छह अट्ठे अड़तालीस, एक सौ बीस और अड़तालीस एक सौ अड़सठ, यही आपके सवाल का, यानी इतनी संख्याओं का योगफल हो। बात समझे क्या मैंने कहा, जितनी मैक्सिमम घात रहती है, जितनी मैक्सिमम घात रहती है, देखो ये लेता हूं, जितनी मैक्सिमम घात रहती है वहां तक आपको पहुंचना है। कहां से शुरू करना है, जीरो से, दो का पावर जीरो, दो का एक, दो का पावर तीन, ठीक है। फिर इसकी भी मैक्सिमम घात क्या है, पावर एक, तो तीन का पावर जीरो, तीन की घात एक। इसका भी पावर क्या है मैक्सिमम, पांच का पावर एक, तो पांच का घात जीरो और पांच की पावर एक। बात हो गई समाप्त, समझिएगा। अब देखो अगर समझिए, अगर मैं इसी बात को ऐसे लिखूं, अगर मैं इसी बात को दो का पावर दो plus one minus one upon दो माइनस वन लिख दूं, इंटू तीन का power one plus one minus one upon तीन माइनस वन लिख दूं, इंटू पांच का power one plus one minus one upon पांच माइनस वन लिख दूं, कोई दिक्कत है? चलिए, तो आप देखेंगे कि दो का पावर आठ, आठ में से एक गए सात, यहां आ गया सात गुणा, ये देखिए तीन त्रिक का नौ, नौ में से एक गए आठ, और आठ बटे दो यानी चार गुणा, ये देखो पांच पचे पच्चीस, पच्चीस में से एक गए चौबीस, चौबीस बटे चार यानी छह, तो सात चौक अट्ठाईस छक्का एक सौ अड़सठ आ गया क्या? तो बताओ उसमें और इसमें कोई अंतर आया? नहीं आया होगा। तो ये भी एक ये भी एक फार्मूला है, इसको भी मैं आपको लिखवा दिया बेसिक पे। थोड़ा सा और लेवल को ऊपर करके समझते हैं बच्चे, जैसे 360 पे समझेंगे पहले। एक बार सवाल आया है शायद 360 पे, तो ये भी आया था 60 वाला। 360 के सभी गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए। ठीक, आप देखो 360 की चर्चा मैं करता हूं आपसे। तो 360 का आप पहले क्या करोगे, गुणनखंड कर लोगे। दो एक अस्सी, दो नब्बे, दो पैंतालीस, तीन पंद्रह, तीन पांच, पांच एक का पांच। अब तो याद ही हो गया होगा ऐसे, दो दूना चार दूना आठ, त्रिक चौबीस, तिया बहत्तर, पंजे तीन सौ साठ। तो दो की कितनी घात हो गई बच्चे, तीन घात। तो दो की लिख लो तीन घात, गुणा तीन की देखो कितनी घात, दो घात, तो तीन की लिख लो दो घात, गुणा पांच की कितनी घात, तो पांच की एक घात। दोनों मेथड से समझाता हूं, आपको समझना है। अभी दोनों मेथड इसलिए समझा रहा हूं कि अभी बात हमारी समाप्त हुई नहीं है, अभी तो मैं इसके कॉन्सेप्ट को केवल समझ रहा हूं। अभी कुछ देर बाद आपको समझ में आएगा दोनों बातें मैंने क्यों बताया। तो देखो दो का पावर चलो अच्छा इसी पहले लगा देता हूं, तीन plus one minus one upon दो माइनस गुणा तीन का पावर दो plus one minus one upon तीन माइनस गुणा पांच का power one plus one minus one upon पांच माइनस वन। तो आप देखोगे कि दो का पावर चार होता है कितना, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह में से एक गए पंद्रह, तो यहां तो आ गया बच्चे पंद्रह गुणा, यहां पर देखोगे तो तीन त्रिक्का नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस में से एक गए छब्बीस, छब्बीस बटे दो आ गया तेरह गुणा, यहां पांच पचे पच्चीस, पच्चीस में से एक गए चौबीस, चौबीस बटे चार यानी आ गया छह। ठीक है, तो पंद्रह छक्का नब्बे और नब्बे तेरह में एक सौ सत्रह यानी ग्यारह सौ सत्तर आंसर हो गया। बोलो बात समझ में आ गई? तो 360 के सभी गुणनखंडों का अगर योगफल आप करते हो तो 1170 आता है। देखो दो का पावर तीन, तीन का पावर दो और पांच का पावर एक, ये तो हो गई संख्याएं, ये क्या हो गई, संख्याएं हो गई। तो दो का पावर तीन प्लस एक, दो का पावर तीन प्लस एक यानी चार, चार माइनस एक यानी पंद्रह और बटे एक यानी पंद्रह ही, गुणा तीन का पावर तीन, तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस में से एक गए छब्बीस, छब्बीस बटे तीन माइनस एक यानी दो, तो दो तेरह में छब्बीस, तेरह, पांच पचे पच्चीस, पच्चीस माइनस एक चौबीस और पांच में से एक गए चार, तो चौबीस बटे चार यानी आ गया बच्चा छह। तो गुणा करने का नियम आप जान लो कि ऐसा गुणा करो जिसके लास्ट में जीरो आता हो। गुणा करने का तरीका होता है भाई छोटा करके, तो पंद्रह छक्का नब्बे और नौ तेरह में एक सौ सत्रह और एक जीरो ग्यारह सौ सत्तर। अब इसी बात को हम उस मेथड से समझते हैं जो अभी आपने पढ़ा। डायरेक्ट मेथड ये है, इसको आप परीक्षा में यूज करेंगे। समझिए, अगर इस मेथड को यूज करते हो तो मैंने क्या बताया, दो का पावर जीरो प्लस दो का पावर एक प्लस दो का पावर दो प्लस दो का पावर तीन गुणे तीन के पावर दो पे चलते हो तो तीन का पावर जीरो प्लस तीन का पावर एक प्लस तीन का पावर दो गुणा, अगर पांच में चलते हो पांच वाले में तो पांच का पावर जीरो प्लस पांच का पावर एक।
आप देखो यहां से एक दो तीन, तीन चार सात आठ पंद्रह गुणा, यहां से देखो तो नौ नौ तीन बारह एक तेरह गुणा, यहां से देखो पांच और एक, तो देखो क्या पंद्रह छक्का नब्बे और गुणा तेरह तो तेरह नौइया एक सौ सत्रह और एक जीरो। क्या यही बात उससे भी आया थी क्या? बोलिए, समझ पाए होगे, उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ में आ रही होंगी। एक सवाल और लेते हैं इस पे, तब आगे बढ़ते हैं। मान लो हमसे पूछ दिया चौथा सवाल में 420 के, छोड़ो 420 नहीं 1080 लेता हूं, 1080 ही लेता हूं। 1080 के गुणनखंडों के सभी, सभी गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए। चलिए, सभी गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए 1080 है संख्या, इसको आप काटते हो दो पांच चार जीरो, दो सत्ताईस, एक पैंतीस, तीन पैंतालीस, तीन पंद्रह, तीन पचे पंद्रह और पांच एक का पांच। मान लो ये आप करते हो बच्चे, तो आप दिमाग में रखना कि इस बात को आपने किया कितना, दो की घात तीन बार, दो की कितनी घात हो गई, तीन घात हो गई, गुणा तीन की कितनी घात हो गई, तीन हो गई, दो दुना चार दुना आठ, आठ तिरिक चौबीस, तिया बहत्तर पंजे तीन सौ साठ, तिया सही, तीन की घात तीन हो गई, गुणा पांच की घात एक हो गई। अब योगफल आप निकालना चाहते हो तो क्या करो, दो की घात तीन प्लस एक माइनस एक बटा दो माइनस एक गुणा तीन की घात तीन प्लस एक माइनस एक बटा तीन माइनस एक गुणा पांच की घात एक प्लस एक माइनस एक बटा पांच माइनस एक रख दिया मैंने। तो देखो ए हो गया चार, सोलह में से एक गए पंद्रह गुणा तीन तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तीन इक्यासी, तीन का पावर चार है, इक्यासी में से एक घटोगा अस्सी, अस्सी बटे दो यानी चालीस गुणा, अरे भाई तीन का पावर चार, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तीन इक्यासी, इक्यासी में से एक घटाओगे तो अस्सी, अस्सी बटे दो यानी चालीस। ये सब अब भाई देखो बच्चे तो हो नहीं, ये सब इतना कर देता हूं, इतना ही बहुत है, इतना भी नहीं करता, बहुत कम करना चाहिए, ठीक है। पांच का स्क्वायर करोगे पच्चीस, पच्चीस में से एक घटाओगे चौबीस, चौबीस बटे चार यानी छह। तो ये सब आप दिमाग पर अपने करना सीख लो भाई, कब सीखोगे। पंद्रह छक्का नब्बे और गुणा नब्बे गुणा चालीस, तो कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ हो जाएगा। तो ये सवाल का उत्तर कितना हो गया जरा बताइए, छत्तीस सौ हो गया कि नहीं हो गया। चलिए जिनको नहीं समझ में आया एक सवाल और लेता हूं। पूरी बात समझाने का मैं पूरा प्रयास करूंगा, क्योंकि यहां से बातें आपको बच्चे समझ में आनी चाहिए कि योगफल निकाला कैसे जाता है। चलो अच्छा, इतना मैं खत्म करके यहाँ चार सौ बीस वाला एक प्रश्न करा देता हूं आपको, वो भी बात आपकी हो जाएगी क्लियर। ये हटा दीजिए, यहां पर आइए और लिखे क्या, चार सौ बीस। आप चार सौ बीस का गुणनखंड कर लोगे, देखो दो सौ दस, एक सौ पांच, हाँ हाँ एक सौ पांच सही है ना। चलो तीन से तीन त्रिका नौ और तीन पच्चे पंद्रह, पैंतीस तीन एक सौ पांच, पांच सते पैंतीस सात, अच्छा इसमें कई ठो आ गए तो इसको ठीक है यहाँ पे, तो दो दूना चार, तीन बारह, पच्चीस साठ सत्ते चार सौ बीस। चलिए दो की घात कितनी बन गई बच्चे, दो, दो की घात दो बन गई, गुणा तीन की घात एक बन गई, गुणा पांच की घात एक बन गई, गुणा सात की घात भी एक बन गई। क्लियर है, इतनी बातें बन गई। अब दो का घात दो plus one minus one upon दो माइनस वन गुणा तीन की घात plus one minus one upon तीन माइनस वन गुणा पांच की घात one plus one minus one upon five minus one into seven one plus one minus one upon seven minus one. देखो ये वाली विधि जो है पावर के सवालों में यूज करना, जहां पर पावर ऐसे लिख लिख के आपको दी गई हो, जहां आपको आंसर ऐसे न दिया गया हो कि जहां पर डायरेक्ट उत्तर आए। प्रश्न में मैं कराऊंगा आज डिविजिबिलिटी पे आप लोगों को अभी प्रश्न कराता हूं। देखो पिछले ईयरों में कैसे प्रश्न पूछे गए हैं उस चीजों की चर्चा मैं आज, आज से करूंगा। चार छह क्वेश्चन आपको कराऊंगा, धीरे धीरे क्वेश्चन भी कराते चलूंगा तभी तो हो पाएगा। देखो दो का पावर तीन आठ, आठ में से एक घटाओगे सात, सात बटे एक यानी सात।
भाई दो का पावर तीन हो जाएगा ना, आठ, आठ में से एक गए सात, सात हो गए। अब तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से एक गए आठ और आठ बटे दो यानी चार। पांच के स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस में से एक गए चौबीस, चौबीस बटे चार यानी छह। और सात का स्क्वायर उनचास, उनचास माइनस एक अड़तालीस, अड़तालीस बटे छह यानी आठ। ये हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका सात छक बयालीस गुणा यह हो गया आठ, आठ चौक बत्तीस। तो बयालीस गुणा आप क्या करोगे, बत्तीस कर लोगे। तो देखो ये हो गया चालीस तीसरा में एक सौ बीस, चालीस तीसरा में बारह सौ, यानी चालीस गुणे बत्तीस अगर करोगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ और चार तीन बारह, बारह सौ अस्सी हो जाएगा। बत्तीस गुणे अगर चालीस किए तो बारह सौ अस्सी हो गया, सही। और बत्तीस दूना चौसठ कर दोगे तो चौसठ और जोड़ दो तो चार आठ छह चौदह, तेरह सौ चौवालीस हो जाएगा। भाई गुणा थोड़ा कर लेना तो तेरह सौ चौवालीस हो जाएगा। तो ये इस सवाल का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। बोलो, उम्मीद करता हूं बच्चे यहां तक की बात तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगी, आई कि नहीं ये बताओ। इस पे देखो कोई सवाल आया होगा तो मैं देख लेता हूं कि और कोई सवाल छूटा है तो करा देता हूं आप लोगों को। परीक्षाओं में ऐसे बहुत से प्रश्न आए हैं, आप बच्चे एक बार जरूर देख लीजिएगा और एक बार देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगी कि बातें क्या होती हैं, ठीक है। बोलिए, चलिए अभी सवाल <coughs> देखता हूं, पहले इसके पूरे कॉन्सेप्ट को पढ़ा दूं, तब आपसे सवालों की चर्चा मैं करता हूं कि कौन से सवाल अभी तक आए हैं, कौन से नहीं आए। चलिए देखिए, अब बात आई कि सम की बात क्या हो जाएगी भाई। अब सम गुणनखंडों का योगफल क्या हो जाएगा, सम गुणनखंडों का, तो कुछ नहीं करना है। सम गुणनखंड में आप देखें कि जैसे दो का पावर जीरो मिलता है तो ये तो सम है नहीं, सम तो होगा नहीं। लेकिन अगर दो का पावर एक मिलता है तो ये सम आएगा, दो का पावर दो मिलता है ये भी सम आएगा, यानी दो का पावर तीन मिलता है तब भी सम आएगा। ए वाले में, ए वाले में यानी दो का पावर जीरो छोड़ देना है ए वाले में, क्योंकि बच्चे एक आएगा ये विषम में आएगा तो ए छोड़ देना है। अब देखो ध्यान देना क्या लिख रहा हूं, पहले फॉर्मेट बना रहा हूं इसका कि सम गुणनखंडों का योगफल में दो का पावर जीरो छोड़ दो, यानी ए पावर वन plus a power two plus a power three plus a power four plus a power p. और क्यू आर में सब चीजें वैसे ही। अगर बी वाले में लिखेंगे तो b power zero plus b one plus dot dot b का पावर पी क्यू। और अगर सी भी आ जाए तो सी में c power zero plus C one plus C two C power r हो जाएगा। ठीक है, समझ पाए बात? देखो मैं समझा रहा हूं बच्चे, बात को समझना कि है क्या आखिर। जैसे मैंने लिया दो का पावर जीरो प्लस दो का पावर एक, भाई सम है ना, दो का पावर दो तो दो का पावर तीन और दो का पावर चार। तो आप देख रहे हो ये सोलह सम है, ये आठ सम है, ये चार सम है, दो सम है, लेकिन ये संख्या सम नहीं है। यानी अगर मैं यहां विषम का फॉर्मेट बनाऊं तो केवल इसके एक वाले साथ यही जाएगा। अगर मैं यही बात विषम के साथ बनाता हूं, यानी विषम गुणनखंडों की योगफल, विषम गुणनखंडों का योगफल, विषम गुणनखंडों का योगफल, यानी यहां पर ए वन गया, ए पावर जीरो गया, तो यहां पर क्या आएगा, ए पावर जीरो ही केवल आएगा इकलौता, और बाकी बातें वही होंगी, बी पावर जीरो, ये तो विषम है ही सब इधर वाले, तो इधर वाले को कोई दिक्कत है नहीं। B two plus dot dot B का पावर क्यू गुणा, अगर सी की बात मैं करूंगा तो C power zero plus C power one plus C power two plus C power r, ये सब चीजें हो जाएंगी। तो आप देख रहे होंगे कि पहला कंडीशन हो गया सम गुणनखंडों का योगफल और दूसरी बात हो गई विषम गुणनखंडों का योगफल। बोलिए, अब इस पे भी हम सवालों को लेकर समझने का प्रयास करेंगे कि सम वाला, आप देखो यहां पर जीरो लगाना बहुत आवश्यक है बच्चा। यहां पर मैटर पहली कंडीशन वाली या तो आपके दिमाग में हो कि यहां एक संख्या आएगी और यहां पर कई संख्याओं का सम आएगा, तो आपको दो बातें गड़बड़ हो जाती हैं जो आप a power p plus one minus one से करते हो। ठीक है, तो इस चीज को भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा कि अगर सम वाली बात कभी आएगी सवालों में, अगर कभी सम वाली बात आए सवालों में, तो ये चीज दिमाग में रखो। क्या रखोगे, देखो ये संख्या सदैव सम आती है, ये संख्या सदैव क्या आती है, सम आती है, इधर वाले से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
इधर वाले से कोई प्रॉब्लम नहीं है। और विषम की जब मैं बात आपसे करूंगा, जब मैं बात आपसे विषम की करूंगा तो यहां ए पावर जीरो आना चाहिए, क्योंकि किसी भी संख्या का पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, तो विषम में तो भाई वन आएगा ही। अब छोटे छोटे सवालों से लेकर मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं कि बातें है कैसी। देखो, देखना, जैसे मैंने अभी किया साठ के सभी गुणनखंडों का योगफल। अब मैं कह दूं साठ के, पहले छोटे से लेता हूं, आठ से, आठ से लिया था ना, आठ से लेता हूं, आठ बेसिक समझाने के लिए ले रहा हूं बच्चा, और कोई मतलब नहीं। तो इसका क्वेश्चन देखो, आठ के सम गुणन खंडों का, आठ के सम गुणनखंडों का योगफल होगा। आठ के सम गुणनखंडों का, आप समझिए, आठ का गुणनखंड एक, दो, चार और आठ, आठ चार बारह, बारह और दो चौदह, कितने गुणनखंड बच्चे, चौदह। भाई एक क्या है, एक विषम है, एक क्या है, विषम है। अब अगर इसका हम गुणनखंड करें तो मुझे मिलेगा दो घाते तीन, समझिए दो घाते तीन मिलेगा। और यहीं पे हमको बात पहले इसको समझ लेनी है, जिससे हम अगले क्वेश्चन में ये बातें समझने फिर से यहां नया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर यह बात फिर से समझोगे तो प्रॉब्लम बढ़ेगी, तो इसको समझना ही नहीं। क्लियर हो गई? तो समझने की जरूरत नहीं है। समझिए कि दो की घात तीन आई, अब मुझे निकालना है सम। सम वाले में मैं जानता हूं कि जो पावर जीरो होती वो नहीं आती है, तो हटा दो, रखो दो का पावर एक प्लस दो का पावर दो प्लस दो का पावर तीन, तो रखो दो प्लस दो दूना चार प्लस दो दूना चार दूना आठ, आठ चार बारह और दो चौदह। विषम वाले में बात करते हैं, विषम वाले में बात आपसे कर रहा हूं, तो ये वाली पावर नहीं आती, पहले दो पावर जीरो आता है, तो दो पावर जीरो कितना हो गया, एक हो गया, तो मिला लो। क्या सभी का गुणनखंडों का योगफल पंद्रह, बोलो सभी का गुणनखंडों का योगफल पंद्रह और विषम केवल कितना एक और सम कितना का योगफल चौदह।
देखो यहाँ प्रूफ भी मैं करता चल रहा हूं जिससे आप लोगों को परेशानी ना हो। एक एक कॉन्सेप्ट को भाई मैं इसलिए कंफर्म करता चल रहा हूं कि आपको थोड़ा सा ये चीजें समझ में आए कि बनती कैसे हैं, और परेशान लोग होते हैं कि भाई ये डायरेक्ट फार्मूला रटने का प्रयास करते हैं आप लोग, तो दिमाग में रखिए। अब आइए बात करते हैं। देखिए अब मैं कह दूं आपसे कि 60 के समगुणनखंडों का सम गुणन खंडों का सम और विषम मैं दोनों लिख देता हूं, सम व विषम गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए। चलिए अब 60 में मैंने बताया था दो दूना चार, तीन बारह, पच्चीस साठ। अब मैं वैसे नहीं करूंगा, उतना मैंने आपको बहुत समझा दिया। तो दो का पावर दो गुणा तीन का पावर एक गुणा पांच का पावर एक। बात हमें करनी है बच्चे किसकी, सम की। तो मैं सम की क्या करूंगा, देखो <clears throat> दो का पावर जीरो तो छोड़ देना है क्योंकि वो विषम में जाएगा। तो क्या क्या बचा, दो का पावर एक प्लस दो का पावर दो गुणा ये तो हूबहू जाएगा क्योंकि ये लोग विषम है, इन पे कोई चर्चा हमारी आपकी नहीं है, तो हम इसी तरीके से इसको लिख देंगे। क्लियर हो गया? तो आप बताओ दो का पावर एक दो और दो चार छह, ये हो गया छह गुणा एक तीन, तीन एक चार गुणा एक पांच, एक पांच छह हो गया। तो छह छह के छत्तीस और चौका, तो तीस चौका एक सौ बीस, छह चौका चौबीस यानी एक सौ चौवालीस। बोलो भाई, अगर मुझे बात विषम की करनी होती, अगर मुझे बात विषम से करनी होती, मुझे पता है पहले यही वाला आएगा, बाद में तो सब हूबहू आ जाएंगे, यानी तीन का पावर जीरो प्लस तीन का पावर एक गुणा पांच का पावर जीरो प्लस पांच का पावर एक, तो यह एक हो गया गुणा ये तीन एक चार हो गया, ये पांच एक छह हो गया, तो बताओ कितना आ गया, चौबीस आ गया। और याद होगा जब यही सवाल कराया होगा तो टोटल कितना आया था, एक सौ अड़सठ आया था, याद होगा तो कर लो, चार दो छह एक सौ अड़सठ। यानी अगर, अगर सभी गुणनखंडों का योगफल मैं करूं तो एक सौ अड़सठ होगा, और केवल सम का करूं तो केवल एक सौ चौवालीस होगा, और विषम का करूं तो चौबीस होगा। बोलो बच्चे समझ में आया कि नहीं आया?
बोले ये बातें समझ में आई कि नहीं आई? चलिए सम विषम की बात भी मैं कर लिया। अब थोड़ा एक सवाल और लेता हूं। हम सोच रहे हैं इस क्लास में आपको केवल गुणनखंडों का योगफल ही चर्चा करूं, ठीक है। तो इस पे मैं थोड़ा सा और इस पे चर्चा आपसे करता हूं। उसके बाद 60 के बाद मैंने क्या लिया था, 240 के सभी सम व विषम गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए। अब दो दूना चार दूना आठ, भाई देखो दो से भाग दोगे 120, फिर दो से भाग दोगे, दो से भाग दोगे 120, दो से भाग दोगे फिर 60, फिर दो से भाग दोगे 30, फिर दो से भाग दोगे 15, फिर 3 और 5, ऐसे कर लिया करो। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तीन अड़तालीस पंजे दो सौ चालीस, ठीक है। यानी यहां से बच्चे दो की घात कितनी आ गई, चार गुणा तीन की घात एक गुणा पांच की घात एक। समझिए बात को समझिए। तो दो का पावर चार है, सम पहले निकालना है, सम वाला निकालते हैं, सब साथ में पहले निकाल देता हूं ना, नहीं चलो सम वाला निकालता हूं, साथ वाला तो बहुत बता दिया हूं। सम वाले की चर्चा कर रहा हूं तो सम में दो पावर जीरो तो नहीं आएगा, तो आएगा क्या, दो का पावर एक, दो का पावर दो, दो का पावर तीन और दो का पावर चार। बाकी तो सभी चीजों को सेम सेम उतार लेना है, बाकी सभी चीजों को सेम सेम उतार लेना। तो ये यहां कितना आ गया बताओ, दो मतलब दो चार छह, छह आठ चौदह और चौदह और सोलह तीस। भाई देखो यहां से दो आ जाएगा, ए चार हो गया, ए दो आठ हो गया और ए दो दूनी चार दो आठ दो सोलह हो गया, तो सोलह आठ चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस और दो तीस, तो तीस लिख दिया, ठीक है। गुणा परेशान नहीं होना है, तीन और एक चार गुणा पांच और एक छह, तो छह चौक चौबीस और तीस हम में चौबीस गुणा तीस, चौबीस तिया बहत्तर यानी सात सौ बीस। तो सम गुणनखंडों का योगफल हो गया सात सौ बीस। क्लियर हो गया। अब विषम की बात मैं करता हूं, तो विषम में तो दो के पावर पे क्या लेना है, केवल जीरो, बाकी सभी संख्या में लेना है, तो आप ले लो। तो यहां से क्या आ गया, एक गुणा तीन और एक चार गुणा की पांच और एक छह, तो छह चौक चौबीस। तो आपको याद होगा सात सौ बीस प्लस चौबीस चार चार सात ये तो हुआ था।
भाई यहाँ सम मैंने ले लिया है, दो, दो दूना चार, दो दूना चार, दो दूना चार दूना आठ और दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह आठ चौबीस, चार अट्ठाईस, दो तीस, सही है, तीन एक चार और पांच एक छह, सही है। तो चौबीस तिया बहत्तर, सात सौ बीस, और विषम का भी लेंगे तो दो पावर जीरो ले लेंगे, इसको जोड़ देंगे। तो ये बातें आपके समझ में आ गई होंगी, ठीक है, देख लो, समझ लो एक बार, ठीक, क्योंकि जो चीज वहां पढ़े हो उसी चीज को मैं सम विषम में बांट दिया। अब जैसे एक हजार अस्सी की बात मैं कर रहा हूं, एक हजार अस्सी में, एक हजार अस्सी में कितने सभी एक हजार अस्सी के सभी सम व विषम गुणनखंडों का योगफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। सात गुणनखंड हुए थे एक हजार अस्सी के, आपको पता होगा, दो चालीस, दो सत्ताईस, एक पैंतीस, तीन पैंतालीस, तीन पंद्रह, तीन पचे, पांच एक का पांच। तो दो की घात कितनी, तीन गुणा तीन की घात तीन गुणा पांच, दो का तीन, दो दूना चार दूना आठ, तीन चौबीस, तिया बहत्तर, पंजे तीन सौ साठ, तीन एक सौ अस्सी, यही ना, ये तो किए थे भाई। चलिए, तो ये बात आपके पास बच गई। अब देखिए, तो अगर सम बनाना है तो क्या करना है बच्चे, दो की घात एक प्लस दो की घात दो प्लस दो की घात तीन करनी है, और तीन की घात जीरो प्लस तीन की घात एक प्लस तीन की घात दो प्लस तीन की घात तीन करनी है, गुणा पांच की घात जीरो प्लस पांच की घात एक करनी है, क्योंकि एक घात एक थी। तो यहां से दो दूना चार दूना आठ, आठ दो दस, दस चार चौदह, ये आ जाएगा गुणा, ये देखो एक और ये तीन और एक तीन त्रिक का नौ और ये तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, तो देखो सत्ताईस तीन तीस और दस चालीस, तो ये आ जाएगा चालीस गुणा और पांच एक छह, तो, तो चौदह छक चौरासी और गुणा चालीस, तो आ जाएगा, गुणा कर लेंगे आ जाएगा, ठीक है। इन सब चीजों से आपको समझ में आ रहा है कि सम और विषम हम कैसे निकाल रहे हैं। तो सम गुणनखंडों की संख्या, गुणनखंडों का योगफल और विषम गुणनखंडों का योगफल। और विषम में करना होगा तो क्या करेंगे जरा बताओ, विषम में हमको करना होगा तो केवल यहां पर दो पावर जीरो लेंगे, बाकी चीजें वही कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखो मैं एक मोटा मोटी आपको पूरा गुणनखंडों का योगफल ये सभी आपको मैंने सिखाया, तो आप इसको करना बच्चे प्रैक्टिस में रुके रहो। देखो कोई क्वेश्चन हो तो कराता हूं आपको। चलिए क्वेश्चन है नहीं बच्चे, इसको मैं बाद में क्वेश्चन को कराता हूं, ठीक है, जैसे आपको समझ में आए कि क्वेश्चन। आज हम आपको क्वेश्चन कराते हैं। गोलू सर इसको यही कर दीजिए। ये जो गुणनखंडों का योगफल है बच्चे, इसके आगे मैं इसमें पढ़ा नहीं रहा हूं क्योंकि ये चीज आपको जानना है कि आप जानते रहें कि ये कैसा कैसे ऐसे आप करेंगे, ठीक है। तो आप करके एक बार चेक करिएगा, इसको प्रश्न में कराऊंगा बाद में।